दो जो जो हमारे पास फर्स्ट एक्वेशन आई थी, इसमें एक काम करते हैं, 100 कॉमन ले लेते हैं, 3 अपोन x प्लस 2 अपोन y is equal to 11 अपोन 2 तो 3 अपोन x प्लस 2 अपोन y is equal to 11 अपोन 200 जाएगा, इसे मान लेते हैं हम क्या, 3rd, ठीक है, जो सेकेंड एक्वेशन थी हमारे पास वो थी, 260 अपोन x प्लस 240 अपोन y is equal to 28 अपोन 5 यहां से ही काम करते हैं, हम यहां से कॉमन लेते हैं, 20, 20 कॉमन लेते हैं, 13 अपोन x प्लस, कितना आएगा, 12 अपोन y is equal to 28 अपोन 5, 13 इंटो 2, 26, 12 इंटो 2, 24, 240, 13 अपोन x प्लस, 12 अपोन y is equal to 28 अपोन 5 इंटो 20, यहां चाहे तो cancel कर लेते हैं, ठीक है, 4, 5 and 4, 7, ठीक है, एक्वेशन होगी हमारे पास क्या यह, 4th, अब हमें हमें थर्ड और 4th को eliminate करना, solve करना, हमने decide कि y eliminate करते हैं, यहां 2 है और यहां 12, इसे हम 6 से multiply कराओ, 3 इंटो 6 कि अपोन x प्लस, 12 अपोन y is equal to 66 अपोन 200, जो फूर्थ एक्वेशन अपोन x प्लस, 12 अपोन y is equal to 7 अपोन 25, एक्वेशन है, 25, इधर तो LCM कितना आगया, x, या आगया, 18-13, इधर LCM कितना आएगा, 200, तो यह तो 66 रहेगा, minus 7 into, वह 25 कितने जार होता, 200, 16 times, 8 times, 25 into 4, ठीक है, 8 times, तो कितना आगया यहां पर, 5 upon x is equal to 66 minus 56 upon 200, तो 5 upon x is equal to 10 upon 200, एक 0 cancel होगा, इसे दर ले आते हैं, 5 into 20 is equal to x, कितना आगया, 100 किलोमेटर पर आर x की वैलियो आगया, अभी से उठा के कहां पूट कर लें, थर्ड में पूट कर लें, फुटिंग इन, थर्ड, थर्ड में क्या कर रखार, 3 upon x, यानि कि 3 upon 100, प्लस, 2 upon y is equal to 11 upon 200, तो 2 upon y को यहीं रोक लेके, 2 upon y is equal to 11 upon 200, minus 3 upon 100, तो 2 upon y is equal to, यह 2 upon, किसमें पूट के तमने, अच्छा, यह 2 upon y को यहीं रोक था, यहां minus है, इजरे LC हम ले ले लेते हैं, 200, तो क्या हागे, 11 minus 6, तो 2 upon y is equal to, कितना हो गया, 5 upon 200, तो इसे धर ले आओ, 2 into 200 upon 5 is equal to, कितना हो गया, y, तो कितना हो गया, 80 km पर आर, यहागे y की,